तो आज हम जा रहे हैं लकिरानी सरकस असलाम अलेकम दोस्तों वेलकम करता हूँ मेरे यूटूब चैनल आर्जे विलोग 24 पे तो दोस्तों आज वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो यह मेरा दोस्त आया हुगा है रजवान भाई तो आज हम जा रहे हैं लकिरानी सरकस और जोखानपुर लगी हुए है काफी दिनों से उसकी बातें सुन रहे थे लोग बोल रहे थे हम होकर रहे हैं तो मैं भी आज पहली बार जा रहा हूं सरकस पर तो मौल तो बहुत अच्छा होगा ठीक है ना बहुत अच्छा मौल है हम वहां जाकर वीडियो आपको दिखाते हैं कि कैसा मौल है उर्द्र क्या क्या चीज़ें और कितना इंट्रेस्टिंग नजा रहा है तो चले मौल भी आप चाहिए आप जाए चाहिए जाओ ठीक है जाओ टिक है जी तो दोस्तों अब हम आएवे आए नहाए तो रस्वान भाई जो लकी राणी सरकस है तो इदर आए हुए है माशाला बहुत अच्छा इतर मोल है तो हम कोशिश करेंगे कि अधर अंदर बीजाएं कि अंदर की वीडियो भी बनाएं तो मैं हम आगे का मोल दिखाता हूँ वीडियो का कि सरकस का कैसा मोल है और क्या क्या जानवर है तो मौलीब साब मारा कैमरा मैंन होगा और मैं बाइक चलाओंगा तो आप सरकस का मोल दिखाएंगे तीक है यह खानपूर पर लगी हुए है लकी राणी सरकस है अब चल्दा जाए है अब बोड दिखाओ यार इस बोड दिखाओ इस दिखा रहे हैं जा आ अचा माने और जा जाए है जाल ना के खिाल जाल सरकस और डेका खना हो चल्दा यार जैटारस्टी कर दो देंगे जा जितांगे है यह तो घुलिघय अंद५ ड़ndगे being on the देखो दोस्तों यह गोड़े है अंदर नहीं जाने है पर दो कि तरह बढ़ाना थे कि it तरह टाने क्यों आप सिद्षा जाने की है जदेख रहे सी अब यह कीजित्व आप अप हुआ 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 है आप इस लुआ है अब अब यह आज़ा आज़ार है दोस्तों यह सरकस का मेंड गेट है इधर से अंदर से यह गेट दिखाओ यार और यह गेट लगा हुए लकी नाहिर सरकर का वो टैम टेबल लगा हुए च्टने टाइम बज़ यह चलेगा टीन बज़ने चलेगा तो दिखाओ फिर अंदर समय जाने देएं में वो बंदर की पासे आँ वो बंदर बठायर शाइनकर वीडियो बना उसकी दोपर सबस्क्राइब इंदो दोस्तों को बताऊ कैसे मौल लग रहाया है जबरदस्त है अलहां आपर बुट्र चलता है सब्सक्राइब दोस्तों तीन बजे सब्सक्राइब बहुत ही अच्छा महला है जबरदस्ट है अब देखो अब तो अंदर भी है कुछ सिस्टम तो हम अंदर तो नहीं जाएंगे तो अंदर कोशिश करेंगे नाइट को कोशिश करेंगे हम आगए इदर तो बहुत अच्छा महल हो जाएगा जोए जोएगा तो अभी देखो विल्टाम महल है हमने का इदर सा थोड़ा सा महल हो जाए तो रजवान भाई को लेकर आए हैं रजवान भाई तो इदर पहले कभी आयों सरकस में नहीं मैंने तो पहले ब जो परग्रम शुरू होता है तो इसकी शिफ्ट होती है वो टैम्टेबल होता है इतना तीन गंटे का शो होता है तो वो इस आप से अपना शो वगरा चलाते हैं ठीक है अब इदर से वाहिट गोड़े अक्सर फिल्मों में हम देखते हैं अब हैकिकत भी दिखाते हैं हाँ आएए देख रहें दोस्तों आए यह किसको नहीं को तो तो सब्सक्राइश इना यह तेरा गोड़ा है । दोस्तों यह मोहल है सरकस का और बहुत अच्छा मोहल है नाइट का फंचन होता है और नाइट को और भी अच्छा फंचन होगा तो हम कोशिच करेंगे कि नाइट को भी चकर लगाएं तो आज रजवाइन भाई को गुमाने के लिए ले आ रहा हूं और इसने बोला मुझे सरक बोल पर लगाएं तो तीन बजे चलेगी और ठीकट वगयरा भी हो रही है अगा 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 इस तो यह चोटे गोड़े आ है देखो प्रया ऑट को अगा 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 इस कि अएम यह जुगा आवाएं पैसक्वाएं अगाऊ स्युक्त, क्या शवाएं अभाएं जीकि और अब्ला कर दो आपाएं में देखान आप समय तो प्रीकिष्णियंगर, क्या प्रीक, क्या अगाएं है अगा आपे नहीं जीक्माएं पॉल उसा बाइक ले रहे हैं कहते हैं चलिए मैंने का सबर करो तोड़ा सा इधर का भी मोल दिखा दें में गेट है और आप देख सकते हैं लग्की राणी सरकस लिखा हुआ है और मोल अच्छा है ला में अच्छा हुआ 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 है अच्छा हुआ है अच्छा हुआ है तो दोस्तों माशा आलला है अर्कस का मोहल बहुत अच्छा था हमने देखा सबी चीज़ें हमने वीडियो में रिकार्ड की तो रजवान भाई ने भी बहुत एंजोई किया जीक है सरकस इसको गुमाई तो बहुत अच्छा मौल था तो हम कोशिश करें के नाइट का भी फंच्छन पर हम आएं और आपको वह मौल भी दिखाएं और कैसा होत तो आज़े वलोग 24 को सब्सक्राइब कर दिजिए तो मिलते हैं नेक्स वीडियो मैं परी द्वा में याद रखेगा अलाफेज वीडियो पूरी देखने के लिए शुक्रिया अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल आज़े वलोग 24 को सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज आदि साथ बेल आइकन घंटी को भी दबा दें